नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Panyal Study और लास्ट वीडियो से हम डिस्कस कर रहे हैं ओल्ड क्वेश्चन पेपर जितने भी हमारे पास अवेलेबल है। तो अभी तक हम वीडियो बना चुके हैं जे इलेक्ट्रिकल जी के सेक्शन के ऊपर, उसके बाद जे सिविल के ऊपर, और आज हम जो वीडियो बनाने वाले हैं ये एग्ज़ाम आपका रहेगा हॉर्टिकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर का। और बात करें इस एग्ज़ाम की तो ये एग्ज़ाम आपका है दिसंबर 2017 का, तो ये भी 2017 का एग्ज़ाम है। तो चलिए फ़िलहाल देखते हैं इसमें क्या क्या क्वेश्चन हमारे पास पूछे गए हैं। तो इसमें हम कवर करेंगे आपके पास जितने भी जीके में कवर चीज़ें होती है एग्ज़ाम में, और साथ ही साथ आपके रीजनिंग के कुछ एक क्वेश्चन रहते हैं, उसके बाद आपका हिंदी, इंग्लिश, तो वो चीज़ें भी हम इसमें कवर करेंगे। टोटल फिफ्टी क्वेश्चन रहेंगे। तो चलिए देखते हैं फ़िलहाल क्या क्या क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। तो फर्स्ट आपके पास क्वेश्चन क्या है, who was the first known Gupta ruler. तो सबसे पहले जो विख्यात गुप्त शासक थे वो कौन थे? तो ये देखिए अभी जो मैं वीडियो बना रहा हूँ उसमें आपके पास सभी चीज़ें मिक्स है, जिसमें हिस्ट्री होगी, जियोग्राफी होगी, पॉलिटी होगी, हिमाचल जी की हो गया, जनरल साइंस होगी, सारी चीज़ें कंबाइन है। और आ, पहले भी मैंने एक सीरीज स्टार्ट की थी जिसमें मैं अलग अलग से सबको डिस्कस करा था, और आगे भी मैं आ, एक अलग से सीरीज स्टार्ट करूँगा जिसमें हर एक जो भी सेक्शन रहता है जीके में उसको सेपरेटली कवर करने की कोशिश करूँगा। तो चलिए फ़िलहाल इसको देखते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके पास था, पहले विख्यात गुप्त शासक कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर है option A Srigupta. Next question क्या है, the subject matter of Ajanta painting pertains to. Ajanta painting का जो विषय वस्तु है वो क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, वो क्या है, बुद्धिज्म, बौद्ध मत। ठीक है, तो ये इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, sun temple is situated at. तो सूर्य मंदिर कहाँ पे स्थित है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, ये है कोणार्क में। नेक्स्ट क्या है, the Delhi Sultan who wrote his memoir was. तो दिल्ली के वो सुल्तान जिसने अपना जीवन वृत्त लिखा था वो कौन थे? तो 124 का करेक्ट आंसर ऑप्शन ए, उनका नाम है फिरोज तुगलक। ठीक है, ऑटो ऑटोबायोग्राफी जिसे हम कहते हैं, तो ये इनके द्वारा लिखी गई थी अपनी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Bhakti movement was started by. तो भक्ति आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था? इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए, ये किया गया था अलवर संत के द्वारा। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट Tipu Sultan died fighting the English forces under, तो जब टीपू सुल्तान की डेथ हुई थी तो उनके विरुद्ध में, उनके खिलाफ में अंग्रेज थे, तो उनका लीडर कौन था ये पूछा गया है इसमें। तो 126 का correct answer option B Lord Wellesley. Lord Wellesley उस टाइम जो इंग्लिश फोर्सेस है, ब्रिटिश फोर्सेस थी, उनके लीडर थे जब टीपू सुल्तान की डेथ हुई थी। Next 127, the first railway line in India was open in the year, तो भारत की जो पहली रेलवे लाइन है वो किस वर्ष चालू हुई थी? तो option B 1853 correct answer इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The first Indian to contest an election to the British House of Common was, Britain की जो हाउस ऑफ कॉमन है उसके लिए चुनाव लड़ने वाले पहले भारतीय कौन थे? 128 का करेक्ट आंसर ऑप्शन ए, उनका नाम है दादा भाई नौरोजी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The power to carve out a new state is vested in, तो एक नया राजा जब बनाया जाता है तो ये जो पावर है, ये सत्ता है, किसके पास होती है? तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन ए पार्लियामेंट के पास, ऑप्शन ए द पार्लियामेंट यानी कि हमारी संसद। Next, equal pay for equal work has been ensured in the Indian constitution as one of the, तो हमारे भारतीय संविधान में एक चीज़ कही है कि समान काम के लिए समान वेतन मिलेगा, तो ये किस चीज़ में इंक्लूड है, कहाँ ये बात कही गई है? तो करेक्ट आंसर इसका option C directive principle of state policy, तो जो राज्य की नीति निर्देशक सिद्धांत है उसमें ये चीज़ें इंक्लूड की गई है कि equal pay for equal work. Next 131, who is called as the father of Indian economic reform, तो भारतीय अर्थव्यवस्था सुधार के जनक कौन है, किन्हें माना जाता है? तो option C Manmohan Singh correct answer इसका। Next, which one of the following can not be dissolved, तो इनमें से कौन सी चीज़ जो विघटित नहीं हो सकती? तो वो है Rajya Sabha, option B correct answer इसका। तो कल मैंने एग्जाम डिस्कस करा था जेई सिविल का, उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था उसमें, लेकिन ये क्वेश्चन थोड़ा अलग तरीके से पूछा गया था। उसमें ये पूछा गया था कि राज्यसभा को डिसॉल्व कौन करता है, तो कोई नहीं करता क्योंकि ये परमानेंट हाउस है, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया कि इसको डिसॉल्व नहीं किया जा सकता, तो वो है राज्यसभा। तो <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। National Development Council was constituted in the year, तो जो राष्ट्रीय विकास परिषद है उसकी स्थापना कब हुई थी? Option C 1952 correct answer इसका उन्नीस सौ बावन।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The least populated state in India is, Bharat का कौन सा राज्य सबसे कम आबादी वाला है? तो ये है Sikkim. Next 135, the standard of living in a country is represented by its, तो किसी भी देश का जो जीवन स्तर है वो किसके द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है, प्रदर्शित किया जाता है, निरूपित किया जाता है? तो option B per capita income इसका करेक्ट आंसर है। प्रति व्यक्ति आय कितनी है उस कंट्री की, वहाँ से आप स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग चेक कर सकते हो उस पर्टिकुलर नेशन का। Next 136, blue revolution is related with, तो नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो ये है फिश प्रोडक्शन से, मत्स्य उत्पादन से। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर इसका। Next 137, the process of curing inflation by reducing money supply is called, तो इन्फ्लेशन यानी कि महँगाई, जिसे हम कहते हैं मुद्रा आपूर्ति कम करके मुद्रा स्फीति संसाधन प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो इन्फ्लेशन क्या है? मुद्रा स्फीति यानी कि महँगाई जिसे हम कहते हैं। तो the process of curing inflation by reducing money supply, अगर हम मनी सप्लाई को रिड्यूस कर, कर देते हैं तो उसकी वजह से क्या होता है, इन्फ्लेशन को क्योर किया जा सकता है, कम किया जा सकता है। तो उसे क्या कहते हैं? 137 का करेक्ट आंसर ऑप्शन सी, उसे कहते हैं डिसइन्फ्लेशन, अवस्फीति। ठीक है, तो ये इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या 138, which one of the following is not an example of indirect tax, तो इनमें से कौन सा एक अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है? ठीक है, कौन सा एक उदाहरण नहीं है? ठीक है, तो देखिए यहाँ पे जो इंग्लिश में लिखा है यहाँ पे नॉट का यूज़ किया गया है और यहाँ पे आपके पास नहीं कहीं पे भी नहीं लिखा है। ठीक है, आ, लेकिन अगर हम एज पर ऑप्शन देखते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर बात करें क्वेश्चन की तो क्वेश्चन हिंदी में कुछ और पूछा गया है, इंग्लिश में उसका मीनिंग कुछ और बन रहा है। लेकिन अगर हम एज पर आपके पास जो ऑप्शन दी है उनको अगर स्टडी करते हैं तो sale tax, excise tax, excise duty और जो कस्टम ड्यूटी है ये आपके पास एग्जाम्पल है इनडायरेक्ट टैक्स के। ठीक है, तो यानी आपके पास जो क्वेश्चन यहाँ पे वो क्या है कि which one of the following is not an example of indirect tax, indirect tax का एग्जाम्पल कौन सा नहीं है? तो यहाँ पे बचा जाता है आपके पास एक्सपेंडिचर टैक्स जो एक डायरेक्ट टैक्स में आता है। ठीक है, तो अगर कई बार एग्जाम में प्रिंटिंग मिस्टेक रहती है तो आपको वहाँ पे खुद का माइंड लगाना पड़ेगा ऑप्शन को देखे कि कौन सा जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो सकता है। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर है वो है option D expenditure tax.
तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या one thirty nine, God particle is, तो गॉड पार्टिकल क्या है? 139 का करेक्ट आंसर ऑप्शन बी ये है हिग्स बोसन। हिग्स बोसन क्या है? God particle. Next 140 क्या है? The most abundant element out of the following is, तो इनमें से कौन से सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है? तो 140 का करेक्ट आंसर ऑप्शन डी ये है oxygen. Next 141, epicentre is concern with, तो एपिसेंटर यानी कि अधिकेंद्र, तो इसका संबंध किसके साथ है? तो correct answer option A earthquake के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन के 142, the highest waterfall of the world is, तो विश्व का जो सर्वोच्च जलप्रपात है वो कौन सा है? 142 का option C, option C Salto Angel fall, तो ये हाईएस्ट वाटरफॉल है वर्ल्ड का। Next question 143, in the absence of ozone layer which rays will enter into the atmosphere. अगर ओजोन परत नहीं है, अगर नहीं होती तो हमारे वायुमंडल में कौन सी किरणें प्रवेश कर, कर जाती? 143 का ऑप्शन सी अल्ट्रावायलेट, तो ये इसका करेक्ट आंसर है। Next 144, if the atmosphere is cooled its capacity for water vapour is, यदि जो वायुमंडल है वो ठंडा हो जाए तो जलवाष्प के लिए उसकी क्षमता क्या रहेगी, बढ़ेगी, घटेगी या कांस्टेंट रहेगी? तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए, तो वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर इसका। Next, the driest location on earth is in which country, तो पृथ्वी का जो सबसे शुष्क स्थान है वो किस देश में है, किस नेशन में है? 145 का option B Chile correct answer इसका। Next 146, in which of the following state is Loktak lake situated, तो लोकटक जो झील है वो कहाँ पे है? तो ये है मणिपुर में, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर इसका। Next, Kaziranga wildlife sanctuary is in the state of, तो ये है आपका असम में, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर इसका। 148, Koderma is the leading producer of, तो कोडरमा ये किसका प्रमुख उत्पादक है, किस चीज़ का उत्पाद यहाँ से होता है? 148 का correct answer option B mica का। Next 149, the colour of star depends upon their, तो तारों का जो रंग है वो किस चीज़ पे निर्भर करता है? 149 का ऑप्शन ए टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करता है। Next 150, the main source of energy in sun is, तो सूर्य की जो ऊर्जा है उसका मुख्य स्रोत क्या है? तो 150 का करेक्ट आंसर ऑप्शन ए ये है न्यूक्लियर फ्यूजन।
Next 151, which one of the following has maximum calorific value. तो इनमें से सबसे सबसे अधिक जो ऊष्मीय मान है वो किसका होता है, किसमें होता है? तो ये होता है ऑयल गैस में, ऑप्शन सही करेक्ट आंसर इसका। Next, in galva in galvanization iron is coated with, तो जब गैल्वेनाइजेशन की जाती है तो लोहे को किसके साथ कोट किया जाता है? तो 152 का करेक्ट आंसर ऑप्शन बी ये किया जाता है जिंक के साथ। तो गैल्वेनाइजेशन की बात करें तो इसमें क्या होता है, जो लोहा होता है उसके ऊपर एक परत चढ़ाई जाती है, क्यों? ताकि उसको जंग ना लगे, रस्टिंग ना हो उसमें, तो इसलिए की जाती है जिंक की कोटिंग। तो लास्ट जो मैंने एग्जाम डिस्कस करा था उसमें भी ये सेम क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the sky looks blue due to, तो आसमान हमें नीला दिखाई देता है, उसका रीज़न क्या है? ऑप्शन बी स्कैटरिंग की वजह से, ठीक है, तो ये इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट 154 क्या है, डॉल्फिन आर क्लासिफाइड अंडर, तो डॉल्फिन को किस चीज़ में वर्गीकृत किया जाता है? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन डी, 154 का ऑप्शन डी। तो ये आते हैं स्तनधारी में, मैमल्स इन्हें हम कहते हैं। नेक्स्ट 155 के, pointing toward a man in a photograph Aruna said, तो फोटोग्राफ में एक आदमी की ओर अंकित करते हुए अरुणा ने कहा कि वह मेरी बहन के भाई के पिता का एकमात्र पुत्र का पुत्र है। तो उस आदमी का अरुणा से किस तरह से संबंध है, किस तरह से वो संबंधित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है आपके पास 155 का, तो आ, वो है ऑप्शन ए। तो ये क्या उसका भतीजा, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट 156 के है, एक कक्षा में पाँच छात्र हैं, किशोर की स्थिति संजीत से ऊपर है, मनोज अहेंद्र के नीचे है, सुजय मनोज और अहेंद्र से ऊपर है, तो सबसे नीचे की स्थिति पर कौन है? ठीक है, तो इसका मैं आपको आंसर बता देता हूँ। आंसर इसका रहेगा ऑप्शन ए, सबसे नीचे रहेगा मनोज। ठीक है, तो ये इजी होते हैं, आप जितना खुद ट्राई करोगे उतना ही अच्छे से आपको रीजनिंग आएगी, तो बेहतर यही है आप खुद से ट्राई करें। और आंसर इसका मैंने आपको बता दिया, आंसर रहेगा option A Manoj. Next question क्या है 157, which app has been launched. तो देखिए ये <clears throat> ये जो क्वेश्चन है ये करंट अफेयर का है, और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी करंट अफेयर का है, तो एग्ज़ाम 2017 का है, तो करंट अफेयर को डिस्कस करके कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन अगर आपके आप एग्ज़ाम देने वाले हो जिसमें आपके पास 170 क्वेश्चन रहते हैं और ऐसे एग्ज़ाम जिसमें 120 जो आपके क्वेश्चन रहते हैं वो सारे के सारे रहते हैं सब्जेक्ट ओरिएंटेड, यानी जिस फील्ड से आप रिलेटेड एग्ज़ाम दे रहे हो। अगर उसमें 50 ही क्वेश्चन आपकी जीके के आते हैं तो उसमें जो करंट अफेयर रहते हैं वो लास्ट टू मंथ्स के रहते हैं।
जिस मंथ आपका एग्ज़ाम होता है उस मंथ को छोड़ के। तो ये मैंने आपको बता दिया, उतना आप इसको स्टडी कर सकते हो। तो करंट अफेयर को मैं यहाँ पे स्किप कर रहा हूँ। उसके बाद नेक्स्ट आपके पास है हिमाचल जी के, तो उसको कवर कर लेते हैं। क्वेश्चन क्या है, रोहतांग लिटरली मीन्स, तो रोहतांग का मतलब क्या है? रोहतांग दर्रा जो कुल्लू में है, तो इसका मतलब क्या है रोहतांग का? ये है हीप ऑफ डेड, शवों का ढेर। नेक्स्ट क्वेश्चन <clears throat> क्या है, Guru Ghantal Gompa is fully made of, तो गुरु घंटाल गोम्पा ये किस चीज़ का बना है? वन सिक्सटी टू का करेक्ट आंसर ऑप्शन ए के ये बना है लकड़ी का। Next, Mian Avtar Singh was a famous wazir of the state of, तो अवतार सिंह जी किस रियासत के प्रसिद्ध वजीर थे? Correct answer option C Chamba. One sixty four, C S I R complex in H P is near, तो ये जो कम्प्लेक्स है ये कहाँ पे है, किसके नज़दीक है? तो ऑप्शन डी पालमपुर के नज़दीक है C S I R complex. Next, तो इसकी फुल फॉर्म मैं आपको बताता हूँ। C S I C S I R की फुल फॉर्म क्या है? Council of scientific and industrial research. तो फुल फॉर्म आपसे कहीं भी नहीं पूछेंगे, बट ऐसे मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट 165 क्या है? Antonym of the word zenith, तो इसका एंटोनिम यानी कि अपोजिट वर्ड क्या होगा? 165 का ऑप्शन सी नादिर इसका करेक्ट आंसर है। तो उसके बाद नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन क्या है, meaning of the idiom to show a clean pair of heel is, तो इसका मीनिंग क्या होगा? 166 का option D to run away, भाग जाना, ठीक है। To show a clean pair of heels का मतलब क्या है? टू रन अवे, भाग जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन के 167, I urged blank my son the importance of hard work, तो 167 का correct answer option A on, I urged on my son the importance of hard work. Next Hindi आपके पास क्वेश्चन क्या है, फ, फ वर्ण का उच्चारण स्थान कौन सा है? 168 का ऑप्शन ए ओष्ठ करेक्ट आंसर है। 169 तत्सम शब्द कौन सा इनमें से? करेक्ट आंसर ऑप्शन बी कपाट। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन क्या है इस पर्टिकुलर पोर्शन का, तो क्वेश्चन क्या है, अर्थी का विपरीतार्थक शब्द कौन सा है? तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन डी प्रत्यर्थी। तो अर्थी का जो उल्टा शब्द है वो है प्रत्यर्थी। तो आज के लिए इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। So thank you so much.